राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 11 जनवरी का विचार, हमारा एकमेव श्रद्धास्थान। यहाँ अति प्राचीन काल से राष्ट्र जीवन है। राष्ट्र जीवन के लिए जितने गुण चाहिए वे सब इसमें विद्यमान है। परिपूर्णता से भरा हुआ यह समाज जिसने अपने स्वयं के बल पर स्वतंत्र सार्वभौम राज्य और चक्रवर्ती निर्माण किए हैं, इस भूमि में इसके अतिरिक्त कोई राष्ट्रीय हो ही नहीं सकता। लेकिन लोग पूछते हैं कि बाकी लोगों का क्या होगा। हमारा कहना है, पहले अपना देखो, बाकी का विचार बाद में कर लेंगे। पहले अपनी शक्ति बढ़ाए, अपनी भूमि पर अपना सार्वभौम स्वामित्व स्थापित करे, अपना राष्ट्र बनाए। अतएव एकात्म एवं संपूर्ण हिंदू समाज हम सबके लिए भक्ति का एक केंद्र बिंदु होना चाहिए। इस समाज की भक्ति के मार्ग में अन्य कोई भी विचार, चाहे वह जाति, पंथ, भाषा अथवा दल का हो, नहीं आने देना चाहिए। यही सच्ची भक्ति की कसौटी है। मीरा के जीवन की एक अति प्रसिद्ध आख्यायिका है, जब उसके अपने ही संबंधियों द्वारा उसकी कृष्ण भक्ति में बाधा उपस्थित की गई, तब उसने गोस्वामी तुलसीदास को एक पत्र लिखा और इस विषय में उनका उपदेश मांगा। उन्होंने इसका उत्तर एक सुंदर कविता में दिया, जो विनय पत्रिका में है। जाके प्रियन राम वैदेही, तजिए ताहि कोटि वैरी सम, यद्यपि परम सनेही। इसका अर्थ यही है कि जो राम को, अर्थात जो भक्त का इष्ट है, उसे प्यार नहीं करते और बाधा के रूप में आ जाते हैं, उन्हें कोटि शत्रु के समान त्याग देना चाहिए, चाहे वे अत्यंत निकट संबंधी एवं प्रिय ही क्यों न रहे हो। पश्चात उन्होंने उदाहरण दिए हैं जिनमें अपनी इष्ट की भक्ति के लिए माता पिता तथा अन्य संबंधियों को त्याग दिया गया है। अतएव आज अपने इस प्रत्यक्ष देवता हिंदू समाज की भक्ति में विघ्न उपस्थित करने वाले अपने मन के सभी अंतर्वेगों को त्यागना होगा, क्योंकि वे अपने समाज की आंतरिक एकता को खड़ी करने और सशक्त बनाने के अत्यावश्यक एवं प्रमुख कर्तव्य के मार्ग में बाधा रूप में आते हैं।
अस्तु, हम समस्त विघ्नों एवं बाधाओं को डुबाते, हटाते हुए अपनी अंतर्जात एकात्मता को प्रत्येक हिंदू के घर द्वार तक पहुंचाने के लिए उठे और प्रत्येक हिंदू के हृदय में एक सजीव समाज देवता की दीप्तिमान ज्योति की अनुभूति उसकी विविध अभिव्यक्तियों के साथ प्रज्वलित करें। सिख मराठे राजपूत क्या क्या बंगाली क्या मद्रासी। सिख मराठे राजपूत क्या क्या बंगाली क्या मद्रासी। इसी मंत्र का जप कर रहे युग युग से भारतवासी। इसी मंत्र का जप कर रहे युग युग से भारतवासी, युग युग से भारतवासी। भारत माता की जय। वंदे मातरम।